जब भी कोई घटना होता है निर्भया का नामाता लेकिन निर्भया की घटना से उसके मौवद से हमने क्या सिखा हमारे सिस्टम ने में क्या बदलावाया हमारे कानूर में जो भी बदलावा उसमें काम तक क्या हुआ आज भी हम 2012 में ही खड़े तक कर ये जो मुख मंतरी हैं उनके अंदर स्वास्तिम्स रहे हैं उनके अंदर सारे रूल हैं पूलिस हैं और वो नहीं समझ यह जा रहा है कि वो किसके खिलाब परदर्सन कर रहे इं Peki हमारे शिस्टम ने में क्या बदलावाया हमारे कानूर में जो भी बतलारों उसमें काम का क्या हुआ? आज भी हम 2012 में ही खड़े हैं। सबसे पाले तो मैं अपने तरफ से एक आना चाहूंगे कि जो बच्ची के साथ घटना हुई है, उसके साथ जो गरिंग्दिगी हुई है, जो भी मुझरिम उसमें सामील है, यह खाए या एक से जादा है, उनको जल्द से जल्द पकड़ा जाए, जल्द से जल्द उनको सजा मिले, लेकिन आज 6 दिन हो गया, ना पूलिश और अभी CBI तो कल से लगी है, अभी कोई डिसीजन पे नहीं पहुँचा गया कि नहीं, उस बच्ची के साथ एक था या और कोई सामील है, या उसको कैसे इंसाफ मिलेगा, यह सोचना बहुत दूर की बात है, जो भी हला तो अहां पैदा हुए हैं, कि डाक्टर सवाज उठा रहे हैं, कि नहीं हमको सपोर्ट चाहिए, हमको सुरक्चा चाहिए, उस बच्ची को इंसाफ चाहिए, क्योंकि जिस तरह से हस्पीटल के अंदर उस बच्ची के शाथ घटना हुई है, यह बहुत सोचने कभी साय है, बहुत अफसोस जनक है, कि हस्पीटल के अंदर जहां बच्ची ड्यूटी कर रहे हैं, मरीजों के शाथ काम कर रहे हैं, मरीजों की सेवा कर रहे हैं, उनका इल अगर हास्पीटल के अंदर खुच जहां वो डिप्टी पे है अब वहां वो सुरक्षित नहीं है तो आप आम महिलाया और बची के लिए क्या हां क्या सोच सकते हैं लेकिन सबसे दुर्भाग्य जनक यह है कि जो वहां पे हलाग पैदा हुई है सरकारें एक दूसरे पे ठोप रहे हैं परदर्शन कर रहे हैं बजाए कि वो उस केस पे काम करें महिला सुरक्षा पे बात करें अपने कानून में जो भी कम्या हैं उसको पूरा करें लेकिन नहीं वहां पे तो जिनके जो मुखमंत्री हैं उनके अंदर स्वास्तमंत्रा लाए कि कि इसे फासे मांग रहे हैं रूब तो उनके हात में है कानून ong के हाथ में है कंड़ हिस केस को साफ़ जू तरफ सरकार पहुंच असकती है हैं कि जो भी यहण डाक्टर्स अवाज उठा रहे हैं उस बची के लिए करते ही उनको दबाया जा रहा है उनको दबाने के लिए उनको डराने के लिए हस्पीटल के अंदर एक भीर आती है तोड़ तो मैं आपके चाइनल के माधम से कहाना चाहूंगे कि हम सबको इस पे मिल के सोचने की ज़रूरत है शरकार को सोचने की जरूरत है कि आज भी जब भी कोई घटना होता है निर्भया का नाम आता है लेकिन निर्भया की घटना से उसके मौवद से हमने क्या सिखा है हमारे सिस्टम ने में क्या बदलावाया हमारे कानून में जो भी बदलावा उसमें का क्या हुआ आज भी हम 2012 में ही खड़े तो हम यह चाहते हैं कि जो भी हमारे देश के डाक्टर्स बाहर रोट पे हैं उनको इनसाफ मिले उस बची को इनसाफ मिले उस माबाप को इनसाफ मिले क्योंकि यह घिनावना जो अपराध हुआ है जो उनके माबाप के बेयान आ रहे हैं टीवी पे देख रहे हैं कि पुश्टमाडव रिपोर्ट कुछ और कह रहे हैं जिस तरह से बची के साथ बढ़ कि कि कोंसे लोगों के नजर्रे से कुछ छीपा हुआ है से वह बाहर आना चाहिए क्योंके जिस तरह से वह बात कर रहे हैं पोस्ट माडंığımız रिपोर् jetsा सामने आ रहे हैoms तरह से तो लगत रहे हैं कि भश्य के साथ पूंस और ही हुआ उसमें कुछ कोई और भी सामिल है क्योंकि एक आजमी इतना काम नहीं कर सकता आके ले तो हमें चाहेंगे कि जो भी हुआ बच्ची अब इस दुनिया में नहीं है तो उसके माबाप को इंसाफ मिले जो हमारे डाक्टर्स बाहर परदर्सन कर रहे हैं उनको जो भी मांगे हैं सरकार उनकी मदद करें आज छे दिन हो गया अग कहीं कोई उस case में कुछ भी निकल के नहीं आ रहा है अभी एक मुजिरिम पकड़ा गया है तो कहीं न कहीं इसमें जो कुछ है केस में लग रहा है कि नहीं कोई और सामिल है तो इस पर जांच होनी चाहिए और जल्द से जल्द चीजें सामने आने चाहिए तभी तो केस आगे वड़ेगा तभी तो छे दिन हो गए अब कुछ भी सामने नहीं आया तो उसके माबाप को संतोज कैसे होगा, जो डाक्टर्स बाहर हैं, उनको कैसे क्या आप करेंगे, क्या जवाब देंगे, तो ये सर्कार का खर्ज बनता है कि उस बची के साथ जो की नाउना अपराद हुआ है, उन सारे मुझरिमों को जो भी इसमें सामीन है, सब को अरेश्ट पूरे करेंगे, आपको सेप्टी परवाइब करेंगे, तब ही जाके हलाद सूदरेंगे, और उमीद करते हैं कि बच्ची को जल्द से जल्द इंसाफ हुआ, बहुत सारी आवाजे उठ रही है, मुझरे मंत्री के रेजिग्नेशन की भी आवाज उठ रही है, आपको क्या सब्सक्राइब करेंगे? आप इस पर काम करिए, आप हस्पीटल के अंदर जो भी सबूत हैं उसको कलेक्ट करवाएए और बची को इसाफ मिले इस पर काम करेंगे. आगरी सब्सक्राइब करेंगे? 2012 के बाद में चीज़े कितनी बदली ये भी जाना चाहेंगे और ऐसा कुछ होना चाहिए जिससे इन केसिस में लगाब लगे देखिए 12-13 साल हो गए बहुत चीज़े ठीक हुई है बदली है अगर नहीं कुछ बदला है तो महिला महिलाओं के साथ रेबल अदकार महिलाओं के साथ घटनाए क्यूंकि हमें नहीं लगता है कि महिला सुरक्षा के लिए महिला के साथ घटनाए हो गई है उनके इंसाफ के लिए पूरुजरों को सजा हुई पूरुय हैं गतना रोज हो रहे हैं हमारा समाच सूच बदल जाएगी अगर आप मुजीरों को सजा नहीं देंगे जेल में बैठा के उनका पालन को संद करेंगे उनकी मांगे पूरी करेंगे, तो महिलाए सुरक्षित defence काम नहीं होगी हमें नहीं लगता है कि समाज की सोच बदलेगी तब महिलाए सुरक्षित हो झाल झाल